दोस्तों आज की वीडियो का टॉपिक है भी हम टैक्सेबल सेल्स इनवॉइस के अगेंस्ट में Rate Difference का कस्टमर को डेबिट नोट किस प्रकार बनाकर देते हैं। तो दोस्तों इससे पहले जस्ट हमने Rate Difference का क्रेडिट नोट कैसे बनाया जाता है टैक्सेबल सेल्स इनवॉइस के अगेंस्ट में, ये हमने सीखा था। तो दोस्तों अभी तक आपने इस क्रेडिट Rate Difference का क्रेडिट नोट वाला ये वीडियो नहीं देखा है तो इस वीडियो को भी एक बार जरूर देखना, काफी अच्छा ये वीडियो है, काफी नॉलेजेबल वीडियो है। तो उस वीडियो का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है और ऊपर आपको आई बटन पर भी मिल जाएगा। और आज हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं भी क्रेडिट नोट का जस्ट अपोजिट डेबिट नोट के बारे में। तो दोस्तों डेबिट नोट का मतलब हो गया, अब जैसे हमारे पास एक कस्टमर है, हमने इस कस्टमर को ये सेल इनवॉइस इश्यू किया था एक मई दो हज़ार इक्कीस को और इसकी जो टोटल वैल्यू है वो सात हज़ार रुपये की इनवॉइस वैल्यू है और गलती से हमने कस्टमर से हज़ार रुपये कम ले लिए, यानी कि जो टोटल इनवॉइस है वो आठ हज़ार रुपये का बनना था लेकिन सात हज़ार रुपये का ही बन गया। तो अब इस कंडीशन में सेल इनवॉइस तो इश्यू हो चुका है, अब सेल इनवॉइस में तो हम कुछ चेंजिंग कर नहीं सकते, तो अब इसके अगेंस्ट में हमें डेबिट नोट इश्यू करना पड़ेगा, वो भी टैक्सेबल का। तो दोस्तों ये किस कैसा होगा, इसकी एंट्री हम Tally Prime सॉफ्टवेयर में किस प्रकार करते हैं, ये सारी बातें आज हम प्रैक्टिकली इसी वीडियो में सीखने वाले हैं। दोस्तों क्रेडिट नोट हो गया, डेबिट नोट हो गया, इसके बारे में इंटरव्यू के टाइम में कुछ ना कुछ क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। तो आज की वीडियो एक नए कंटेंट के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए इस वीडियो का कोई भी स्टेप आप स्किप मत करना, वीडियो को एंड तक कंप्लीट देखना। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक जरूर करना, दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना। अगर आपने हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करी है तो चैनल को भी सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर ऑन कर लेना, ताकि हमारी आने वाली हर नई नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहे। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहन सुथार और SMART ACCOUNTING RSNR के यूट्यूब चैनल पे आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों सबसे पहले हमने जो इस सॉफ्टवेयर में जो एंट्री हमने कर रखी है, सबसे पहले उन दोनों ट्रांजैक्शन को हम देख लेते हैं। इसके लिए हम डिस्प्ले पे जाएंगे और डे बुक पर जाएंगे। आप डायरेक्टली हम यहीं से भी हम डे बुक पर जा सकते हैं और एफ टू से सारी ट्रांजैक्शन ओपन करेंगे। दोस्तों ये तो है ये वो सात हज़ार रुपये की एंट्री जो अभी हमने ये इनवॉइस देखा था, और ये जो एंट्री आ रही है आपके सामने सौ रुपये की, ये वो एंट्री है जो हमने लास्ट वीडियो में क्रेडिट नोट की ट्रांजैक्शन करके देखी थी। यानी कि उस कंडीशन में क्या था भी, ये क्वेश्चन था भी इस इनवॉइस में कस्टमर से सौ रुपये ज़्यादा ले लिए, अब इसका क्रेडिट नोट इशू करना था, जो कि हमने ये क्रेडिट नोट इशू किया था। यानी कि सौ रुपये ज़्यादा ले लिए थे, तो कस्टमर का जो नेट बैलेंस है वो अब ऑटोमेटिक ही, अगर हम श्याम ट्रेडिंग कंपनी का लेजर अगर हम ओपन करेंगे तो आप देख रहे हो यहाँ पे छः हज़ार नौ सौ रुपये का बैलेंस रह गया। यानी कि सात हज़ार रुपये का इनवॉइस था, सौ रुपये ज़्यादा ले लिए थे, उसके अगेंस्ट में हमने क्रेडिट नोट इशू कर दिया और इसका क्लोजिंग बैलेंस है जो छः हज़ार नौ सौ रुपये रह गया। आज जस्ट हम इसका अपोजिट डेबिट नोट बनाएंगे। तो दोस्तों आज का क्वेश्चन ये भी हमने कस्टमर से एक हज़ार रुपये की कम ले लिए हैं उसका डेबिट नोट हमें बनाना है। ज़्यादा का तो हमने भी ले लिया तो क्रेडिट नोट देंगे, कम ले लिया तो डेबिट नोट इशू करेंगे। अब डेबिट नोट हम किस प्रकार इशू करेंगे दोस्तों, अब ये आप, आप देख रहे हो, ये हमने लास्ट वीडियो में भी बताया था। अगर आपके पास में ये टैक्सेबल प्रोडक्ट है, टैक्सेबल प्रोडक्ट के अगेंस्ट में अगर आप डेबिट नोट इशू कर रहे हो Rate Difference का, तो उस कंडीशन में आपको डेबिट नोट भी टैक्सेबल ही बनाना पड़ेगा। कैसे बनाएंगे तो दोस्तों सबसे पहले हम इस बात को प्रैक्टिकली समझते हैं एक्सेल के चार्ट के थ्रू। तो दोस्तों आप देख रहे हो, अगर हम इस इनवॉइस की बात करें तो इस इनवॉइस में जो सेल वैल्यू है वो पाँच हज़ार नौ सौ बत्तीस रुपये और बीस पैसे की है, पाँच सौ तैंतीस रुपये नब्बे पैसे टैक्स है, सी जी एस टी टैक्स है, और पाँच सौ तैंतीस रुपये नब्बे पैसे एस जी एस टी, यानी कि टोटल अगर इन तीनों का टोटल हम करें तो ये सात हज़ार रुपये का बनता है। और अब हमें हज़ार रुपये और ऐड करने हैं नेट अमाउंट में। अगर हम यहाँ पे अगर हज़ार रुपये ऐड करते हैं तो इन दोनों की वैल्यू आठ हज़ार रुपये बनेगी। अब जबकि ये सात हज़ार रुपये विद टैक्स अमाउंट है तो ये हज़ार रुपये भी टैक्स अमाउंट है। तो सबसे पहले हमें इसकी टैक्सेबल वैल्यू बनानी पड़ेगी एक हज़ार रुपये की अमाउंट की। तो हम कैसे बनाएंगे तो दोस्तों अब एक हज़ार रुपये और अठारह परसेंट वाला ये प्रोडक्ट है वो हमें यहाँ से भी पता चल जाएगा। अब ये देख लो टैक्स रेट अठारह परसेंट वाला है, तो हमें हज़ार रुपये का सबसे पहले तो टैक्सेबल वैल्यू हमें कैलकुलेट करनी पड़ेगी। इसके लिए फॉर्मूला हम यूज़ कर लेते हैं, एक हज़ार इंटू सौ divided by one one eight, enter press करेंगे तो आप देख रहे हो आठ सौ सैंतालीस रुपये और छियालीस पैसे तो हमारी सेल की वैल्यू और बढ़ेगी, और उसमें छिहत्तर रुपये सत्ताईस पैसे हमारा टैक्स भी बढ़ेगा और छिहत्तर रुपये सत्ताईस पैसे एस जी एस टी और सी जी एस टी दोनों बढ़ेंगे। तो अगर इन तीनों का टोटल करेंगे तो हज़ार रुपये आ जाएगा। अगर फिर हम एक हज़ार रुपये और प्लस सात हज़ार को कैलकुलेट करेंगे तो ये आठ हज़ार रुपये की अमाउंट बन जाएगी। तो दोस्तों हमें ये कोई सिंपल ट्रांजेक्शन हमें नहीं करनी है, जैसा कि हम एक बार करके देखते हैं। अगर आपके माइंड में भी यही चल रहा है तो गलत चल रहा है। जैसा कि सबसे पहले हम एल्ट एफ फाइव करेंगे डेबिट नोट के लिए, और उसके बाद में भी श्याम ट्रेडिंग कंपनी को डेबिट हम करेंगे वन थाउजेंड से, और उसके बाद में अगर आपने यहाँ पर कर दिया भी Rate Difference का आपने लेजर बना दिया, अंडर में इनडायरेक्ट आपने कहीं इनकम कैलकुलेट आप कर रहे हो और इस टाइप के ट्रांजेक्शन आपने करके छोड़ दी। अगर आपके माइंड में ये भी चल रहा है भी केवल आपको डेबिट नोट ही बनाना है और हज़ार रुपये का बनाना है, अगर आप इस टाइप के ट्रांजेक्शन करोगे तो वो हंड्रेड परसेंट गलत है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा यहीं पे ही ज़्यादा जो नए अकाउंटेंट होते हैं, फ्रेशर अकाउंटेंट होते हैं, यहाँ पर आके कंफ्यूज हो जाते हैं भी डेबिट नोट क्या होता है भी, अब उसके बाद में टैक्सेबल डेबिट नोट क्या होता है, सिंपल डेबिट नोट क्या होता है। तो ये सारी बातें आपको अच्छी तरीके से पता होना चाहिए। अब हम करेंगे इसका टैक्सेबल डेबिट नोट का ट्रीटमेंट। कैसे करेंगे, वापस हम वाउचर पे जाएंगे, रहना हमारा डेबिट नोट ये है। अब श्याम को हम करेंगे श्याम ट्रेडिंग कंपनी को एक हज़ार रुपये की अमाउंट से डेबिट, एक हज़ार रुपये हमने इसको डेबिट किया है। अब अगेंस्ट रेफरेंस भी आप सेलेक्ट कर सकते हो भी ये हमारा इनवॉइस था, और इस पर हम इंटरप्रेस करेंगे और यहाँ पर हम इसकी अमाउंट कर देंगे वन थाउजेंड।
और उसके बाद में टू। अब टू में हमें क्या करना है दोस्तों, अब हमारी ये कोई इनकम नहीं है, कोई एक्सपेंसेस नहीं है, जबकि हमारी अब ये जो वैल्यू हमने एक्सेल में निकाली थी आठ सौ सैंतालीस रुपये और छियालीस पैसे की, अब इतने रुपए से हमारी जो सेल है वो और ज़्यादा बढ़ेगी। हालांकि इनवॉइस के अनुसार तो हमारी जो सेल है वो पाँच हज़ार नौ सौ बत्तीस रुपये ही है, जबकि ये आठ सौ सैंतालीस रुपये अगर दोनों का अगर प्लस हम करेंगे तो ये हमारी जो सेल है वो छः हज़ार सात सौ सेवन नाइन रुपये और छियासठ पैसे की होनी चाहिए। हमारी अब सेल को हम इंक्रीज करेंगे तो जो हमने सेल के इनवॉइस बनाते वक्त जो हमने सेल का लेजर हमने जो सेलेक्ट किया था कंप्यूटर पर जी एस टी अठारह परसेंट सेल का, इसको ही हम वापस सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर हम लिखेंगे सेल टैक्सेबल। अब आइटम हमने कोई यानी आइटम का तो कोई रेट है ही नहीं चक्कर, आइटम तो हम पहले दे ही चुके हैं। अब हमने हज़ार रुपये कम दिए तो हम आइटम को करेंगे यहाँ से इग्नोर। और उसके बाद में अब एक हज़ार रुपये का पूरा का पूरा सेल अमाउंट क्रेडिट नहीं होगा, यहाँ पर आएगा आठ सौ सैंतालीस रुपये और छियालीस पैसे फोर्टी सिक्स पैसा। अब उसके बाद में हम सी जी एस टी टैक्स को भी क्रेडिट करेंगे छिहत्तर रुपये सत्ताईस पैसे से, और इस तरीके से हम एस जी एस टी के अमाउंट को भी करेंगे छिहत्तर रुपये सत्ताईस पैसे से। तो इस टाइप की हमें ये टैक्सेबल डेबिट नोट इशू करना है। और उसके बाद में जी एस टी डिटेल, अब इसमें भी हम सेलेक्ट करेंगे अदर्स को और एक्सेप्ट करेंगे। तो दोस्तों अब इसका इफेक्ट कहाँ पर आएगा वो भी हम देखते हैं। सबसे पहले हम हमारी जी एस टी रिटर्न को देखते हैं और एक बार सब सबसे पहले हम हमारी सेल को देख लेते हैं। प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट पे जाएंगे और अब हमारी जो सेल आ रही है आप देख रहे हो टोटल जो अगर नेट सेल की बात करें तो छियासठ सौ चौरानवे रुपये और इक्यानवे पैसे। अब क्यों आ रही है, इंटरप्रेस करके देखेंगे। अभी आप देख रहे हो अभी ये जो सेल है हमारी पाँच हज़ार नौ सौ बत्तीस रुपये बीस पैसे की। अब ये सेल तो हमारी वो सेल है जो हमारी इस इनवॉइस के अनुसार आ रही है पाँच हज़ार नौ सौ बत्तीस रुपये बीस पैसे की। उसके बाद में हमने आठ सौ सैंतालीस रुपये का ये डेबिट नोट इशू और कर दिया, और उसमें और उससे पहले जो हमने लास्ट वीडियो में जो क्रेडिट नोट इशू किया था जो कि हमने सौ रुपये ज़्यादा ले लिए थे, तो अब सौ रुपये भी, भी टैक्स इंक्लूड था तो उसकी भी हमने टैक्सेबल वैल्यू निकाल ली चौरासी रुपये पिचहत्तर पैसे की। तो यानी कि अब पाँच हज़ार नौ सौ बत्तीस रुपये बीस पैसे और प्लस डेबिट नोट की अमाउंट वो तो ऐड होगी और जो क्रेडिट नोट की अमाउंट है वो लेस हो जाएगी। तो आपकी जो नेट सेल है वो छियासठ सौ चौरानवे रुपये और इक्यानवे पैसे की रह जाएगी। और इसका जी एस टी पे इफेक्ट कहाँ आएगा वो भी हम देख लेते हैं। इसके लिए हम वापस जाएंगे डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स पर और स्टेशनरी रिपोर्ट पर हम जाएंगे, G S T report G S T R one को अगर हम देखेंगे तो वन देख रहे हो, अब वन के अंदर ये बी टू सी की आपको तीन ट्रांजैक्शन यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर भी आप देख रहे हो आपकी जो सेल अमाउंट है वो छियासठ सौ चौरानवे रुपये और इक्यानवे पैसे आ रही है और टोटल बारह सौ पाँच रुपये आठ पैसे का टैक्स आ रहा है।
इंटर प्रेस करेंगे तो इंटर में आपको वो तीनों ट्रांजेक्शन यहाँ पर शो हो जाएगी। अब इसके अंदर आपको एक सबसे पहला जो सेल इनवॉइस है वो भी आपको यहाँ पे दिखेगा, जो क्रेडिट नोट था चौरासी सौ पचहत्तर रुपये का वो भी माइनस होगा, और जो डेबिट नोट की अमाउंट अभी अभी जो ट्रांजेक्शन करी है आठ सौ सैंतालीस रुपये वाली वो भी यहाँ पर ऐड हो जाएगी। तो इस तरीके से यहाँ पर भी आपको टोटल छियासठ सौ चौरानवे रुपये और इक्यानवे पैसे की सेल है जो शो होगी। और ये जो हमारी जो नेट सेल है आपको G S T R three B में भी देखने को मिलेगी। अब यहाँ पर भी देख रहे हो छियासठ सौ चौरानवे रुपये और इक्यानवे पैसे की आपकी टैक्सेबल सेल अब हो चुकी है। दोस्तों इस तरीके से अगर आप क्रेडिट नोट या डेबिट नोट अगर कोई टैक्सेबल सेल्स इनवॉइस के अगेंस्ट में इशू कर रहे हैं तो इसका इफेक्ट हमारा जीएसटी रिटर्न पर भी आएगा। तो दोस्तों अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो, नॉलेजेबल लगी हो, वीडियो से अगर आपको कुछ सीखने को मिला हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर देना। वीडियो आपको कैसी लगी ये भी कमेंट करके जरूर बताना। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ।